हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब खैर से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के दो सबसे बड़े superstar, mega star Salman Khan and Shahrukh Khan की आने वाली फिल्मों को लेकर के। ओके तो गाइस शांत रहिए और बैठ जाइए। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Salman Khan की आने वाली फिल्मों को लेकर के। तो Salman Khan की जो आने वाली कंफर्म फिल्म है वो है द बुल, जो कि करण जौहर के प्रोडक्शन हाउस में बन रही है। एंड इस फिल्म की शूटिंग दोस्तों जल्द ही स्टार्ट होने वाली है और ये फिल्म 2025 ईद पे हमें देखने मिलेगी। लेकिन वहीं दोस्तों अगर बात की जाए Shahrukh Khan की, तो उनकी कोई भी फिल्म ऑफिशियली कंफर्म नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों उनकी कंफर्म फिल्म समझ लीजिए द किंग है, जो कि फिल्म बनने जा रही है। जल्दी इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी और ये फिल्म भी हमें 2025 में देखने मिल जाएगी। लेकिन इन दोनों स्टार्स की इन दो फिल्मों के अलावा कोई भी फिल्म ऑफिशियली कंफर्म नहीं है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों इन दोनों की शूटिंग करने के बाद ये स्टार्स कौन सी फिल्म करने वाले हैं। तो देखिए Salman Khan की फिल्म द बुल 2024 में कंप्लीट हो जाएगी, वहीं Shahrukh Khan भी द किंग की शूटिंग कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद दोनों स्टार्स ये काम करने वाले हैं टाइगर वर्सेस पठान पे। जी हाँ दोस्तों, टाइगर वर्सेस पठान कहीं नहीं गई है, ना पोस्टपोन हुई है, ये फिल्म प्लान ही की गई थी 2025 में, क्योंकि आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि 2025 में वॉर टू रिलीज होने वाली है। तो वॉर टू से पहले टाइगर वर्सेस पठान तो रिलीज हो ही नहीं सकती थी, इसीलिए दोस्तों 2026 में रिलीज होगी टाइगर वर्सेस पठान। और हो सकता है ये दोस्तों छब्बीस जनवरी के मौके या ईद पर रिलीज हो सकती है। जी हाँ, आपको लग रहा है कि ये फिल्म दोस्तों पोस्टपोन हो गई है या फिर बंद हो गई है, ऐसा कुछ नहीं है। ये फिल्म दोस्तों डेफिनेटली बनेगी। वाईआरएफ ने स्क्रिप्ट पे बहुत मेहनत की थी, यूं ही वो इस फिल्म को बंद नहीं करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आप सब जानते हैं पठान को बनाने में 250 करोड़ लगे थे एंड वही टाइगर थ्री को बनाने में 300 करोड़ लगे थे। तो जरा सोचो टाइगर वर्सेस पठान का बजट कितना होगा। तो इसीलिए दोस्तों थोड़ा सा वाईआरएफ सोच समझ के कदम उठा रहे हैं। पहले वो वॉर टू रिलीज करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि कहाँ जा रहा है उनका स्पाई यूनिवर्स, उसके बाद स्टार्ट करेंगे टाइगर वर्सेस पठान। लेकिन बीच में हो सकता है और भी कोई फिल्म अनाउंस हो जाए। लेकिन दोस्तों इन दोनों स्टार्स की टाइगर वर्सेस पठान फिल्म बंद नहीं हुई है, बहुत पीछे नहीं गई है। ये फिल्म 2025 में इसकी शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। The bull and the king के बाद दोनों स्टार्स की डेट्स मिल जाएंगी डायरेक्टर को एंड इसके बाद 2025 में ये फिल्म कंप्लीट और 2026 में दर्शकों के सामने ये फिल्म आ जाएगी। तो ये फिल्म बंद नहीं हुई है, ये फिल्म बहुत ज़्यादा पीछे नहीं गई है, ये फिल्म बनेगी, डेफिनेटली बनेगी, क्योंकि वाईआरएफ ने बहुत मेहनत की है अपने स्पाई यूनिवर्स में, इसकी कहानी पे। हो सकता है इसकी कहानी में ज़रूर कुछ चेंजेस आ जाएं, क्योंकि जब इतने पीछे जाएगी तो वक्त के हिसाब से इसमें चेंजेस हो जाएंगे, लेकिन ये फिल्म बनेगी और ज़रूर बनेगी। और इसका थैनोस जो होगा इस स्पाई यूनिवर्स का, यानी कि मेन कैरेक्टर, मेन जो फिल्म का जो विलन रहेगा, वो भी दोस्तों हमें वॉर टू या टाइगर वर्सेस पठान में देखने मिल जाए। तो दोस्तों ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि Shahrukh Khan tiger vs pathaan से पहले और द किंग के बीच में कोई और फिल्म अनाउंस करेंगे। और वैसे ही दोस्तों Salman Khan पे नजरें रहेंगी, क्या टाइगर वर्सेस पठान और द बुल के बाद इनकी कोई सी फिल्म और अनाउंस होती है या नहीं होती है, या फिर दोनों अपना hundred percent tiger vs pathaan में देंगे, ये देखने वाली चीज होगी। आप बताइए कौन से स्टार्स की कौन सी फिल्म के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड है एंड Shahrukh Khan Salman Khan के डाई हार्ट फैन हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and bye.